लखेंपूर में हुए दंगे में परिजनों से मलाकात करने ज़ा रही कॉंग्रेस की महा सचव प्रयांका वादरा को सितापूर पुलस ने रासत में ले लिया है सितापूर दूतिय बटालियन पियसी में नज़रबंद किया गया है इसके बाद कॉंग्रेसी नेता लगातार धरना प्रदेशन कर रहे हैं साथी साथ सरकार वरूधी नारे भी लगा रहे हैं सितापूर के दूतिय पीसी बटालियन पर पहुंचे कॉंग्रेसी नेता नसी मुद्दीन सद्धिकी के साथ ही हरिवाना के बादरी विधान सवा से विधायक कुल्दीब बक्ष के साथ तमाम कॉंग्रेसी कारकर्थाओं ने जमकार प्रदेशन किया है वहीं सड़क पर लेट कर नारिवाजी की है लखीमपूर में किसान नरसंगार हुआ है आप जा रही है मिलने आपके मन में क्या भावना है अभी देखें जिस तरह से इस देश में किसानों को पुछला जा रहा है तो एकदम उसके लिए लवजी नहीं है कई महीनों से किसान अपनी आवाज उठा रहा है कि उसके साथ गलत हो रहा है सरकार सुने को राजी नहीं है आज जो हुआ वो दिखाता है कि ये सरकार एक दम किसानों को कुछलने की राजनीती कर रही है किसानों को खत्म करने की राजनीती कर रही है और ये देश किसानों क का देश है यह बीजेपी की विचारधारा की जागिये नहीं है किसानों का देश है किसानों ने बनाया है किसानों ने सीचा है पुलिस ने आपके उपर बल प्रयोग किया आपके कारेकरताओं को रोकने की कोशिश किया आपको गाड़ी बदलनी पड़ी जब बल प्रयोग करन इसका मतलब है कि नेतिक अधार सरकार और पुलिस खोच चुकी है। मैं अपने घर से निकल कर कोई अपराद करने नहीं जा रही हूं। मैं सिर्फ उन पीड़तों के परिवारों से मिलने जा रही हूं। उनकी आसू पोचने जा रही हूं। इसमें कॉनसी बुराई है।